गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is twenty first of April twenty twenty two और डे है थर्सडे। तो चलिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं रीजनिंग के, जो कि पहले जो वो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को जो वो हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं। आ, तो आ, ये जो वो पहले JOA_I T के एग्ज़ाम में जो वो जो भी रीजनिंग पूछी जाती है, किस लेवल की रीजनिंग होती है, तो वो हम लोग जो वो डिस्कस कर रहे हैं। आ, बहुत सारे क्वेश्चन जो वो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। दो क्वेश्चन लेंगे, आ, एक जो वो यहाँ पे ब्लड रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन जो वो यहाँ पे आ, घड़ी की सुइयों से रिलेटेड है। इसमें जो हम लोग सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं कि 90 डिग्री कैसे कहाँ जैसे बनता है, आ, कब जो वो आ, दोनों हैंड्स, दोनों हैंड्स का मतलब है दो ही लेंगे, सेकंड वाली हैंड्स को छोड़ करके मिनट और आवर वाली जो हैंड है उन दोनों को लेकर के जो वो क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सिर्फ एक ही क्वेश्चन नहीं बल्कि सभी टाइप के क्वेश्चन जो वो यहाँ पे घड़ी से रिलेटेड जो वो जैसे पूछे जाते हैं, इन इन लाइन जो वो कितनी बार जो वो बनती है पूरे दिन में, या ट्वेल्व आवर में जो वो कितनी बार इन लाइन होती है, को इनसाइड जो वो कितनी बार होती है, या नाइन्टी डिग्री कितनी बार बनाती है, ठीक है, तो वो सब कुछ जो वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ब्लड रिलेशन से रिलेटेड है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखिए क्या लिखा है, इसने लिखा है कि Q mother is the sister of P, ठीक है। आगे लिखा है कि and daughter of M, S is the daughter of P and sister of T, how is M related to T, ठीक है। तो यहाँ पे हिंदी में देखिए, क्यू की माँ जो वो पी की बहन है तथा एम की पुत्री है, ठीक है। क्यू की माँ पी की बहन है, तो यहाँ जैसे मैंने जो वो माँ ले ली, ठीक है, क्योंकि इसने माँ को कुछ नहीं बोला है, तो यहाँ जैसे मैंने माँ लिख दिया, क्यू की माँ है तो क्यू जो वो मैंने नीचे लिख दिया क्योंकि ये क्यू की माँ है, ऊपर होगी, ठीक है, इससे बड़ी होगी तो मैंने ऊपर लिख लिया, ठीक है। कुछ इस तरह से आपने जो वो अलग ट्रिक के साथ जो वो इसको किया होगा, आपने कैसे याद रखा है वो, आ, जैसे आपने जो वो ऐसे याद रखा, मेल के लिए जो वो प्लस लेंगे, फीमेल के लिए माइनस लेंगे, जो मर्जी रखा है, बिल्कुल सिंपल तरीके से कैसे कर सकते हैं वो समझिए बस, ठीक है। क्यू की माँ है तो ऊपर ले ली माँ और क्यू जो वो नीचे ले ली, ठीक है। और पी की बहन है, अब पी की बहन है कौन, जो माँ है वो पी की बहन है, आ, तो पी जो वो इस साइड आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि बहन है तो एक ही जनरेशन के जो वो मैंने एक साइड जो वो लेफ्ट राइट रख दी है, ठीक है। आगे इसने बोला कि एम की पुत्री है, तो जो माँ है क्योंकि वो एम की पुत्री है, अब एम तो बड़ी होगी क्योंकि उससे माँ की जो आ, मदर होगी, ठीक है, क्यू की माँ जो वो यहाँ पे है और इसकी भी माँ जो वो ऊपर है जो कि एम है, ठीक है। तो एम मैंने इसके ऊपर रख दिया क्योंकि ये जो वो इस माँ की भी माँ है ऊपर, ठीक है। I hope आप समझ रहे होंगे। आगे लिखा है कि एस पी की पुत्री है, तो एस जो वो पी की पुत्री है, मतलब कि इस माँ की जो सिस्टर है यहाँ पे, आ, तो इसकी जो वो ये पुत्री है, ठीक है। मैं ब्लैक से बनाता हूँ इस पुत्री को, पुत्री होगी तो नीचे होगी, मतलब कि इसकी आ, पी जो सॉरी एस जो वो यहाँ पे लिख दिया मैंने, ठीक है। आगे इसने बोला कि टी की बहन है, तो एस जो वो पी की पुत्री है और टी की बहन है, तो टी की बहन है क्योंकि ये यहाँ पे जो इसका कोई मेल फीमेल ऐसा नहीं बताया है कि क्या है, मेल है कि फीमेल है। और यहाँ पे ये जो एम है इसका भी नहीं बताया इसने कि ये मेल है कि फीमेल है, सिर्फ इतना बताया है कि एम की पुत्री है। अब ये एम जो है वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, ठीक है, अपने पापा की पुत्री भी हो सकती है, मदर की पुत्री भी बोल सकते हैं। अब ऐसा कुछ ऐसा नहीं बताया है। तो आगे इसने बोला कि एम का टी से क्या संबंध है, तो एम का टी से, तो टी जो वो एम को क्या बोलेगा, दादा बोलेगा कि दादी बोलेगा, ठीक है। तो क्योंकि इसका मेल का पता नहीं है, देखिए क्योंकि ये इसकी माँ है। अब आपकी जो माँ होगी, ठीक है, आपकी जो जैसे पापा होंगे तो माँ पापा जो भी होंगे तो उनकी जो मदर होगी वो आपके दादा दादी कहलाएँगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे टी की पूछ रहा है, इस जनरेशन से एक जनरेशन ऊपर चले गए, फिर इसके भी ऊपर चले गए, तो दादा दादी का रिश्ता होगा, तो दादा या दादी जो वो यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है, दादा या दादी जो वो is the will be the right answer. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, यस, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें जो वो काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा, इसलिए इस क्वेश्चन को जो पूरा देखिए, वीडियो को पूरा देखिए। How many times in a day do the hands of a clock coincide with each other, एक दिन में कितनी बार एक घड़ी की सुइयाँ एक साथ होती है, ठीक है, एक घड़ी की बात हो रही है, जैसे घड़ी जो वो एक क्लॉक मैंने बना दी, जो दीवार खड़ी होती है, तो उसमें जो वो दो हैंड्स की बात करूंगा मैं, दो सुइयाँ जो वो एक साथ होती है, कितनी बार घड़ी की सुइयाँ एक साथ होती है। तो सेकंड वाली को जो ऐसे तो आपको पता है कि तीन हैंड्स होती है, ठीक है, तीन जो वो सुइयाँ होती है घड़ी में, एक मिनट की होती है, एक घंटे की होती है और एक सेकंड की होती है। तो सेकंड वाली को भूल जाओ, हम लोग जो वो यहाँ पे देखेंगे सिर्फ आ, किसकी, घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई। देखिए जब आप बारह बजते हैं, कोइंसाइड का क्या मतलब है वो समझिए पहले। ये बोल रहा है कि एक दिन में, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे की बात हो रही है, ठीक है। चौबीस घंटे में ध्यान दीजिए, चौबीस घंटे की अगर बात हो रही है तो इसका मतलब है कि ये जो आवर वाली हैंड है वो जो वो एक राउंड लगाएगी ऐसे, ठीक है, फिर जो वो देखिए एक राउंड लगाओ लगाएगी तो ट्वेल्व आवर होंगे, ठीक है, दूसरा राउंड लगाएगी क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर होंगे, तो दो राउंड जो वो कंप्लीट करेगी। हम लोग एक राउंड का देखेंगे, फिर जो वो उसका डबल कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। कोइंसाइड का मतलब क्या है वो समझिए सिर्फ, ठीक है। कोइंसाइड का मतलब है जैसे यहाँ पे जो वो बारह बजते हैं, ठीक है, तो आपकी जो आवर वाली हैंड है वो मोटी होती है, तो यहाँ पे जो वो ये पहुँची है अभी, मान लो बारह बज गए तो मिनट वाली हैंड भी जो वो यहाँ पे इसके साथ ही होगी, मतलब एक दूसरे के ऊपर होंगी, तो इसका मतलब है ये जो वो कोइंसाइड हो रहा है, ठीक है, कोइंसाइड हो गया। तो कोइंसाइड मतलब एक दूसरे के ऊपर आ गई। तो ऐसे जो वो चौबीस घंटे में कितनी बार ये होगी, ठीक है, चौबीस घंटे में ये कितनी बार होगी। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक बजे के बीच में जैसे जैसे ये चलेगी, ठीक है, जैसे ऐसे मान लो बिल्कुल सिंपल भाषा में समझिए कि ये जो मिनट वाली सुई है ऐसे ऐसे एक राउंड कंप्लीट करेगी, लेकिन ये जो घंटे वाली है तो यहाँ पे बारह और एक के बीच में ही रहेगी, मतलब कि बारह और एक के बीच में जो वो कहीं ना कहीं तो ये कोइंसाइड करेगी ही, ठीक है। तो I hope आप समझ रहे होंगे। देखिए बारह और एक के बीच में, ध्यान समझिए, जैसे यहाँ पे बारह बजे जो वो दोनों कोइंसाइड करी, ठीक है, एक बार। फिर जो वो यहाँ पर जब वो जब ये चलेगी यहाँ से यहाँ तक, तो एक जब बजेंगे, अच्छा ये यहाँ पे बारह और एक के बीच में नहीं होगी, बारह बजे होंगी, फिर एक के थोड़ा सा आगे जो वो कोइंसाइड फिर से करेगी, क्योंकि जब ये मिनट वाली हैंड जो वो ऐसे ऐसे राउंड करेगी कंप्लीट, तो ये आवर वाली हैंड जो वो यहाँ से आगे थोड़ी सी जा चुकी होगी, ठीक है, यहाँ जैसे पहुँच चुकी होगी, क्योंकि एक जब बजेंगे तो ये यहाँ पे बारह बजे होंगी मिनट की, फिर जो वो यहाँ पे एक बजे होगी आवर की, तो एक से थोड़ी सा आगे चली जाएगी और एक से आगे ही ये फिर से कोइंसाइड करेगी। इसका मतलब है एक से दो के बीच में पहले जो वो कितने पर कोइंसाइड किया इसने बारह पर, फिर जो वो एक से थोड़ा सा आगे जो वो दोनों सुइयाँ फिर से आपस में मिलेगी, तो ऐसे जो वो मिलती जाएगी। मतलब कि हर एक आवर में जो वो हर एक मिनट जब वो पूरा राउंड लगाएगी तो हर एक में जो वो एक बार मिलेगी आपस में, टोटल होते हैं ट्वेल्व आवर। लेकिन लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर इलेवन और ट्वेल्व के बीच में जो वो ये आपस में नहीं मिलेगी, क्योंकि ट्वेल्व वाला हमने काउंट कर लिया है। इसका मतलब है कि पूरे ट्वेल्व आवर में, ठीक है, पूरे आधे दिन में जो वो ये जो वो बारह बार नहीं मिलेगी, ग्यारह बार मिलेगी, ठीक है। बस ये लॉजिक जो आपने याद रखना था, यहाँ पे ग्यारह बार मिलेगी, तो दूसरे राउंड में भी ग्यारह बार, तो ग्यारह ग्यारह हो गया बाईस, तो ट्वेंटी टू बार जो वो ये कोइंसाइड करेगी आपस में। इस बात को आप याद रखिए। एक और क्वेश्चन जो वो इससे रिलेटेड पूछा जाता है कि अपोजिट जो वो कितनी बार होता है। अपोजिट का मतलब समझिए, पहले अपोजिट क्या होता है, देखिए यहाँ पे रेड ले लेता हूँ। अपोजिट का मतलब है जैसे आ, ये तो 12 बजे जब आपस में दोनों लाइनें, दोनों सुइयाँ जो एक दूसरे के ऊपर होगी तो इसको तो कोइन कोइंसाइड बोलेंगे, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर आके। अपोजिट का मतलब है कि जैसे मान लो यहाँ जैसे वन पर वन और बारह के बीच में जो वो यहाँ जैसे पहुँची होगी, तो ये जो मिनट वाली जो हैंड होगी वो जो वो इसके बिल्कुल अपोजिट होगी, मतलब कि ये जो बिल्कुल कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, 180 डिग्री का एंगल बनाएगी। 12 और 1 के बीच में कहीं यहाँ जैसे जो वो ऐसे बनेगी, तो यहाँ पे कुछ इस तरह से ये दिखेगी, ये जो वो मिनट वाली है और ये जो वो आवर वाली है, ठीक है, तो कुछ इस तरह से अपोजिट कहलाएगा। अपोजिट में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हर एक आवर में जो वो आ, आ, एक बार जो वो अपोजिट होगा, लेकिन इसके इसमें भी एक्सेप्शन है, जैसे उसमें था। इसमें क्या होता है कि छः से सात बजे के बीच में जो वो एक बार भी जो वो अपोजिट नहीं होता है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखेंगे, आप जो वो दीवार घड़ी ले लीजिए, उसमें जो वो घुमाते रहिए घुमाते रहिए, देखते जाइए कितनी बार हो रहा है, ठीक है। तो आपको ये सभी क्वेश्चन जो अगर आप एक बार प्रैक्टिकली देख लेंगे तो आप जो वो इन क्वेश्चन को कर लेंगे बड़े बड़े आराम से। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर भी जो वो कितनी बार, जब वो बारह घंटे हो गए तो बारह बार नहीं होगा, ग्यारह बार होगा सिर्फ, ठीक है। तो अपोजिट भी ग्यारह बार होता है, और अगर एक पूरे दिन में पूछ दिया जाए तो ट्वेंटी टू हो जाएगा, डबल करिए, ठीक है। अब आता है इनलाइन। इनलाइन भी कई बार जो पूछा जाता है, इनलाइन का मतलब सीधा सा ए है। इनलाइन का मतलब है या तो अपोजिट होगा या तो कोइंसाइड होगा, ठीक है। इन लाइन मतलब कि एक ही लाइन, तो एक लाइन जो वो कब बनेगी, जब एक दूसरे के ऊपर होगी तब भी एक लाइन बनेगी, जब एक दूसरे के अपोजिट होगी तब भी लाइन बनेगी। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जब हमने देखा था यहाँ पे कि कोइंसाइड कितनी बार हो रहा था, ग्यारह, पूरे दिन में कितनी बार हुआ, ट्वेंटी टू में, ठीक है, एक कोइंसाइड वाला है। और दूसरे वाला जब हमने देखा अपोजिट वाला, अपोजिट वाला भी ग्यारह बार हो रहा था और अब पूरे दिन में जो वो ये जो ग्यारह बार हो रहा है बारह घंटे की बात हो रही है, और ये ट्वेंटी टू मैं इसका डबल कर रहा हूँ तो ये पूरे दिन की बात हो रही है, ट्वेंटी फोर आवर की बात हो रही है। तो यहाँ पे जो वो अगर इन लाइन की बात की जाए तो इसका डबल हो जाएगा, ग्यारह ग्यारह बाईस यहाँ पे हो जाएगा और बाईस दूनी हो जाएगा ट्वेंटी फोर, सॉरी फोर्टी फोर, ठीक है। तो फोर्टी फोर टाइम्स जो वो इन लाइन जो वो ये होगी आ, आ, जो हमारी हैंड्स की जो, जो हैंड्स है, ठीक है, पूरे एक दिन में, ठीक है। एक और क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि 90 डिग्री, ठीक है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, 90 डिग्री जो वो कितनी बार बनता है पूरे दिन की बात करेंगे सीधा ही, ठीक है। 90 डिग्री देखिए, देखिए जैसे हमारी जो यहाँ पे जो वो मान लो आवर वाली हैंड है, तो मिनट वाली जैसे चलेगी तो आवर वाली साथ में चलेगी। जैसे मान लो मिनट वाली यहाँ जैसे पहुँची होगी तो 90 डिग्री तो बन रहा है, ठीक है। मतलब कि अगर हम देखें आवर वाली को देखिए, क्योंकि आवर वाली चलेगी ये बारह से एक बजे के बीच में, फिर जो वो मिनट वाली तो हर एक घंटे में जो वो घूमती रहेगी, ठीक है। तो ये बारह से एक बजे के बीच में यहाँ जैसे जो वो ये 90 डिग्री बनाएगी, ठीक है, यहाँ जैसे 90 डिग्री बनाएगी, लेकिन ये यहाँ जैसे पहुँचेगी, फिर जो वो ये मान लो यहाँ जैसे पहुँची, फिर जो वो ये सुई तो ऐसे चलती रहेगी, फिर यहाँ जैसे तो फिर से बन जाएगा 90 डिग्री, मतलब कि बारह और एक के बीच में जो इसने दो बार 90 डिग्री बना दिया, ठीक है। I hope आप समझ रहे होंगे। 90 डिग्री या 270 बोल दो, इसको उल्टा बोल दो 270 डिग्री या तो 90 डिग्री बोल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर हम यहाँ से देखें तो 90 डिग्री बन रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि 12 और एक के बीच में जो वो इसने कितने 90 डिग्री बनाए, दो बार जो वो इसने 90 डिग्री बनाया। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अगर आप इमेजिन करके, इमेजिन तो क्या करना है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो अगर तो आप पाएंगे कि आपकी जो क्लॉक है तो आपको जो वो ऐसा लगेगा, आ, लगेगा नहीं, एक्चुअल में ऐसा ही होता है। देखिए तीन से चार आ, सब में जो वो सभी वो बात जैसे बारह से एक बजे के बीच में जो वो आ, दो बार 90 डिग्री बना, लेकिन आप देखेंगे कि तीन से चार बजे के बीच में सिर्फ एक बार ही 90 डिग्री बनेगा, और आ, तीन से चार और नौ से दस बजे के बीच में भी सिर्फ एक बार ही 90 डिग्री बनेगा, बाकी सभी में जो वो दो बार बनेगा, ठीक है। तो सभी में दो बार, बाकी एक में जो वो यहाँ पे सिर्फ सब सभी में दो बार, बस तीन से चार बजे के बीच में एक बार और नौ से दस बजे के बीच में एक बार 90 डिग्री बनेगा। तो पूरे एक घंटे में जो वो कितना हो गया कैलकुलेट करिए जल्दी से, ठीक है। बारह घंटे हो गए, तो आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा इलेवन, अगर हम ध्यान से देखेंगे तो पूरा एक जो भी क्लॉक है हमारी पूरी।
आ, तो इसको जो वो पहले तो एक बार पूरा जो वो काउंट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो वो तीन से चार बार जो वो एक बार ही बना और यहाँ पे जो वो नौ से दस बार जो वो एक बार ही नाइन्टी डिग्री बना। आ, तो पूरा जब मैंने किया तो एक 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 बार तो आएगा ही, ठीक है। तो मतलब कि बारह तो वो हो गए, ठीक है। एक एक छोड़ के मतलब कि यहाँ पे टोटल बारह होते हैं तो एक एक छोड़ करके दो छोड़ दिए मतलब कि दस हो जाएगा दूसरी बार, तो कितना हो गया ट्वेंटी टू हो गया। मतलब कि एक बार जब पूरा राउंड लगाएगी मतलब कि बारह घंटे का जब आधा दिन आ, हम हम बोलेंगे कि आधे दिन में कितना आ, जो वो नाइन्टी डिग्री बनेगा तो ट्वेंटी टू जो वो बनेगा। अगर पूरा दिन में पूछे तो ट्वेंटी टू टू जा कर दीजिए, forty four is the right answer. तो यहाँ पे जो वो ये बातें जो वो पूछी जाती है तो इसलिए ये बातें भी आपको साथ साथ में याद रखनी है। तो बताइए इसमें जो वो हमने वैसे काफ़ी कुछ जो वो डिस्कस किया, बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, अगर बहुत अच्छी लगी हो तो कमेंट भी करिए। Okay, thank you and have a nice day.